चलो दोस्तों शुरू करते हैं टाइप ऑफ बीम्स। हाँ, सो टाइप ऑफ बीम्स में है हमारे पास डिटर्मिनेट बीम्स और indeterminate beams. Indeterminate beams, determinate beams which can be solved using equilibrium equations, right? Equilibrium equations कौन सी होती हैं? Sigma fx is equal to 0, sigma fy is equal to 0 and sigma m about any point. दोस्तों आप लोग पॉइंट्स नहीं लिखते हैं, पॉइंट लिखना जरूरी है। Sigma moment about any point should be equal to 0। तो इसका मतलब हमारे पास में ये तीन इक्वेशंस होती हैं। So we can handle only three unknowns, right? Example देखिए, इसके एग्जाम्पल क्या क्या है। जैसे कि ये आपका कोई एक बीम है, इस बीम में सिंपली सपोर्टेड। दोस्तों ये जो साइन है, ये साइन है हिंज का और हिंज सपोर्ट का, समझ में आई? और हिंज सपोर्ट का कुछ और भी नोटेशन है, वो क्या है? वो है ऐसे। डिपेंड करता है कि कौन से क्वेश्चन में क्या चीज शो कर रखी है, तो ऐसे भी हो सकता है, इस तरीके से भी हो सकता है। और सिंपल सपोर्ट का एग्जाम्पल है ये, या इसको बोलते हैं सिंपल सपोर्ट, या ऐसे कोई बीम है सिंपल ऐसे भी हो सकता है, या अगर कोई सपोर्ट ऐसे इंक्लाइंड प्लेन पर है तो ये भी सिंपल सपोर्ट है, या ऐसे है और एक ट्रायंगल बना हुआ है ऐसे करके दो रोलर है, तो ये भी सिंपल सपोर्ट है। सिंपल सपोर्ट का मतलब ये है कि इसमें ये सपोर्ट इस बीम के वर्टिकल मोशन को तो रोकेगा, लेकिन ये वाला सपोर्ट इस बीम के हॉरिजॉन्टल मोशन को नहीं रोक पाएगा। हॉरिजॉन्टल मोशन को रोकने के लिए ये वाला हिंज सपोर्ट है। Is it okay? अच्छा, अब दूसरी बात, अगर कहीं पर भी ये इंक्लाइंड सपोर्ट होता है ऐसे जैसे ये है या ये है, तो इस तरीके के इंक्लाइंड सपोर्ट के लिए दोस्तों जो रिएक्शंस होती है वो हमेशा परपेंडिकुलर टू the plane लगती है। रिएक्शन कैसे लगती है? परपेंडिकुलर टू the plane. इस बात को हमेशा ध्यान रखना आप, ठीक है। तो रिएक्शन जो लगती है इसमें इस बीम के ऊपर परपेंडिकुलर टू the plane लगती है। जैसे इसमें था, इसमें भी परपेंडिकुलर टू the plane थी, तो इसमें क्योंकि ये 90 डिग्री पर ऑलरेडी था तो इसलिए इसमें इस बात को हमने ध्यान नहीं रखा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में अगर हम देखें तो इसमें मेरे पास तीन अननोन है। तीन अननोन कैसे हैं आप देखें तो इधर हिंज सपोर्ट है, और जैसे कि मुझे हिंज सपोर्ट पर आइडिया है, हिंज सपोर्ट पर नंबर ऑफ अननोन दो होते हैं, एक ये और एक वर्टिकल रिएक्शन अगर ए है RAV और एक हॉरिजॉन्टल रिएक्शन RAH। और ये मेरा सिंपली सपोर्टेड बीम है, ये खाली एक रिएक्शन है, खाली एक वर्टिकल, मान लीजिए RB। इस पॉइंट पर लगेगा दोस्तों, ये रिएक्शन इस पॉइंट पर लगेगा इसके बजाय। तो इसमें टोटल अननोन कितने हैं? Total unknown is 3 and how many reactions? Total reactions कितनी है? भी 3 है। So we can solve it, right? So it is called as determinate beams. दूसरा ये तो है एग्जाम्पल नंबर 1। इसके अलावा एक दूसरा इसका एग्जाम्पल है ऐसा कि जो कि कैंटिलीवर बीम है। दोस्तों कैंटिलीवर बीम मतलब बीम का एक एंड फिक्स हो और दूसरा एंड फ्री है एयर में। नाउ इस पर्टिकुलर बीम में, कैंटिलीवर बीम में अभी क्या है, अगर मैं इसके रिएक्शंस को एनालाइज करूं तो रिएक्शन डिपेंड करेंगे लोड के ऊपर। जैसे कि मान लीजिए इसमें एक लोड ऐसे लग रहा है वर्टिकल, एक लोड ऐसे लग रहा है हॉरिजॉन्टल, एक एक्सटर्नल मूवमेंट लग रहा है ऐसे, और एक मान लीजिए ऐसे लोड लग रहा है, ठीक है, और एक मान लीजिए ऐसे लोड लग रहा है। अभी ये सब पॉइंट लोड हैं, तो इन सब लोड्स की वजह से इसके एंड पॉइंट पर यहां पर रिएक्शंस डेवलप होंगे तो वो तीन ही रिएक्शन डेवलप होंगे, एक होगा वर्टिकल, एक होगा हॉरिजॉन्टल और एक होगा एक्सटर्नल मोमेंट M। दोस्तों ध्यान रखना, एक होगा M, एक होगा वर्टिकल रिएक्शन, एक होगा हॉरिजॉन्टल। तो हमें R, अगर मैं इसको पॉइंट को A नाम दूं तो RAV, RAH और सिग्मा M। तो मतलब कैंटिलीवर में कितने रिएक्शंस हैं? रिएक्शंस वो अभी भी तीन ही होंगे। तीन कौन कौन से? Sigma Fx is equal to 0, sigma Fy is equal to 0 और sigma M is equal to 0। और मोमेंट क्या होंगे? और ये तो तीन रिएक्शंस हो गए, और अननोन क्या है? अननोन भी ये तीन ही है। तीन अननोन और तीन रिएक्शंस, हम लोग तीनों अननोन को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये दोनों कैटेगरी हैं डिटर्मिनेट बीम्स की। अगर इनडिटर्मिनेट बीम्स के बारे में अगर बात करी जाए तो इनडिटर्मिनेट बीम्स के एग्जाम्पल्स हैं जैसे कि दोनों के दोनों एंड्स हिंज्ड हों, जैसे कि ऐसे। इसमें इस एंड पर भी आप देखें तो कितने अननोन हैं? दो अननोन हैं। और इस एंड पर भी कितने अननोन हैं? दो अननोन हैं। और नंबर ऑफ रिएक्शंस कितने हैं? टोटल 4 रिएक्शंस। जबकि हम लोग कितने अननोन, हम लोग कितने इक्वेशंस हैं हमारे पास सॉल्व करने के लिए? 1 2 3। तो 3 रिएक्शन है, हम लोग खाली 3 अननोन को हैंडल कर सकते हैं, जबकि इसमें सॉरी 4 रिएक्शन नहीं है, 4 अननोन है। तो इस वजह से ये बात की क्लैरिटी आ गई कि इस तरीके के बीम को हम सॉल्व नहीं कर सकते। इसका एक दूसरा एग्जाम्पल है प्रॉप्ड कैंटिलीवर। इस तरीके के कैंटिलीवर को बोलते हैं प्रॉप्ड कैंटिलीवर, जिसमें ये बीम ऐसा है कैंटिलीवर, इसको बोलते हैं प्रॉप्ड, PROPPED। इसमें 3 रिएक्शंस तो इधर हो गए, एक रिएक्शन इधर हो गया, कितने रिएक्शंस हो गए टोटल? सॉरी not reaction, 4 unknown. तो 4 अननोन को आप नहीं सॉल्व कर सकते, ठीक है। इसके अलावा एक इसका एग्जाम्पल है फिक्स बीम। कैसे फिक्स बीम में? अगर आपका बीम इस तरफ से भी फिक्स्ड है और दूसरी तरफ से भी फिक्स्ड है, तो इस तरीके के बीम में कितने, एक एंड पर कितने अननोन है? इधर 3 अननोन है, इधर 3 अननोन है, तो टोटल अननोन इसमें कितने हो गए?
6। और रिएक्शंस कितने हैं? सॉरी, हाँ, कितने रिएक्शंस हमें पता है? रिएक्शंस हमें पता है केवल 3। सो दोस्तों ये एक कैटेगरी, ये दूसरा क्वेश्चन और ये तीसरा, ये तीनों एग्जाम्पल हैं इनडिटर्मिनेट बीम्स के। और indeterminate beams are those beams which can not be solved using equilibrium equations, right? So इस पर्टिकुलर एक्सरसाइज से या इस पर्टिकुलर शॉर्ट इंट्रोडक्शन से मैंने आपको खाली ये बताया कि डिटर्मिनेट बीम्स क्या हैं और इनडिटर्मिनेट बीम्स क्या हैं। अगले एक्सरसाइज में मैं टाइप ऑफ लोड की बात करूंगा, ठीक है। All the best, thank you.